हेलो गाइस गाइस आज हम बात करेंगे Cofactor के बारे में। काफ़ी कमेंट्स आए थे वीडियो में कि सर अगला वाला जो Cofactor के ऊपर वीडियो लाइए। तो देखिए Cofactor के ऊपर बहुत ही आसान वीडियो आपके लिए बना के ला के आया हूँ मैं। देखिए इसके बाद क्या है कि आपको Cofactor के बारे में कुछ भी पढ़ना नहीं पड़ेगा। एन सी ई आर टी में जो Biomolecule में Biomolecule वाले चैप्टर में Cofactor लगभग एक पेज में दिया गया है, लेकिन मैं आपको क्या करूँगा, उसको एकदम शॉर्ट में एकदम आसानी त, आसान तरीके से बता दूंगा कि आपको फिर वो चीज़ पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अब आपके सारे क्वेश्चन इसमें कवर हो जाएंगे। तो पहले बात कर लेते हैं Cofactor होता क्या। देखिए Cofactor एक नॉन प्रोटीन मॉलिक्यूल होता है, ठीक, नॉन प्रोटीन पार्ट आप बोल सकते हैं, Cofactor नॉन प्रोटीन होता है, ठीक। अब देखिए अब देखिए एंजाइम्स दो टाइप के होते हैं, एक सिंपल एंजाइम्स होता है और एक कॉम्प्लेक्स एंजाइम। अब देखिए सिंपल एंजाइम जो होते हैं वो टोटल प्रोटीन से ही, केवल और केवल प्रोटीन से ही बने होते हैं, जबकि कॉम्प्लेक्स एंजाइम जो होते हैं ना दोस्तों, जो कॉम्प्लेक्स एंजाइम होते हैं वो प्रोटीन और नॉन प्रोटीन दोनों टाइप्स के मॉलिक्यूल से या दोनों टाइप के सब्सटेंसेस से मिलके बने होते हैं। इसको एक्टिव करता है Cofactor. अगर Cofactor कॉम्प्लेक्स एंजाइम है ना, अगर उसमें से Cofactor को हटा दिया जाए तो ये जो कॉम्प्लेक्स एंजाइम है वो इनएक्टिव हो जाएगा, यानी कि अपना काम सही से नहीं कर पाएगा। तो कॉम्प्लेक्स एंजाइम को एक्टिव करने में सबसे ज़्यादा बड़ा रोल किसका है, सबसे बड़ा रोल होता है Cofactor का, यानी नॉन प्रोटीन वाले पार्ट का होता है। अब नेक्स्ट Cofactor तीन टाइप्स के हो सकते हैं। एक पहला प्रोस्थेटिक ग्रुप हो सकता है, दूसरा कोएंजाइम हो सकता है, तीसरा मेटल आयन हो सकता है। अब देखिए प्रोस्थेटिक ग्रुप, प्रोस्थेटिक ग्रुप, ग्रुप एक टाइप्स का ऑर्गेनिक कंपाउंड है और ये हमेशा जब भी कॉम्प्लेक्स एंजाइम से बाइंड करेगा तो बहुत ही टाइटली बाइंड करता है, ठीक, बहुत ही टाइटली बाउंड करता है। अब प्रोस्थेटिक ग्रुप का एग्जाम्पल क्या है, तो प्रोस्थेटिक ग्रुप है यहाँ पे हीम, ठीक, हीम एक प्रोस्थेटिक ग्रुप है जो कि कैटलेज और परऑक्सीडेज एंजाइम में पाया जाता है, ठीक। हीम एक प्रोस्थेटिक ग्रुप है जो किस एंजाइम में पाया जाता है, कैटलेज एंड परऑक्सीडेज एंजाइम में haem as a prosthetic group काम करता है। अब देखते हैं कोएंजाइम के बारे में। कोएंजाइम भी एक टाइप का ऑर्गेनिक कंपाउंड है होता है। कोएंजाइम भी एक टाइप का ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है और ये ट्रांजिएंट होता है। ट्रांजिएंट मतलब ये कोएंजाइम लूजली बाइंड करता है कॉम्प्लेक्स एंजाइम से, ठीक। कोएंजाइम लूजली बाइंड करता है किससे, कॉम्प्लेक्स एंजाइम से। ट्रांजिएंट मतलब क्या होता है, लूजली बाइंड करना।
देखिए कोएंजाइम जो होता है लूजली बाइंड करता है, इसीलिए ये serve in number of reaction. तो ये क्या करेगा, रिएक्शन करवा देगा, उसके बाद क्या करेगा, ये आसानी से निकल आएगा क्योंकि लूजली बाइंड है, ठीक, तो आसानी से निकल आएगा और ढेर सारे रिएक्शन में काम कर सकता है, इसीलिए वो तो इसीलिए दिया है। देखिए ये कोएंजाइम जो होता है वो serve in number of reaction में काम करता है। और अब कोएंजाइम का एग्जाम्पल क्या है, कोएंजाइम का एग्जाम्पल है विटामिन्स एंड नैड। ये आपको याद रखना है कि कोएंजाइम क्या है, विटामिन्स और नैड एज अ कोएंजाइम की तरह काम करता है किसमें, कॉम्प्लेक्स एंजाइम्स में। अब बात करते हैं हम मेटल आयन, तीसरे जो कोफैक्टर होता है वो है मेटल आयन। अब देखिए जो मेटल आयन होता है वो जिंक है, ठीक, zinc two plus as a metal ion की तरह काम करता है किस एंजाइम में, कार्बोक्सीपेप्टाइडेज एंजाइम में। कार्बोक्सीपेप्टाइडेज एंजाइम में zinc two plus as a metal ion काम करता है। और जब भी कार्बोक्सीपेप्टाइडेज जो एंजाइम है इससे ये मेटल आयन जब बाइंड करता है, ठीक, जिंक टू प्लस मान लीजिए इससे इस एंजाइम से बाइंड कर रहा है, तो वो हमेशा कोऑर्डिनेट बॉन्ड फॉर्म करता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हमेशा मेटल आयन एंजाइम से जो कॉम्प्लेक्स एंजाइम होता है उससे एज अ कोऑर्डिनेट बॉन्ड की तरह जुड़ता है। सो, आज के लिए इतना ही। Thank you so much.